हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बताने जा रही हूँ chane ki ghughni. ये बिहार में फ़ेमस है और बहुत ही अच्छी लगती है, तो आप सब भी ट्राई ज़रूर करना। तो इसके लिए हमें सबसे पहले चने को 10 घंटे के लिए पानी में छोड़ना है ताकि चने हमारी अच्छे से फूल जाए। तो ये देखिए, तो इसमें हम अब पानी डालेंगे। पानी जो है पूरा भर देना है और इसमें जो है अब इसे मैं ढक दूँगी। और ये देखिए हमारी चना जो है फूल चुकी है, दस घंटे हो चुके हैं और इसे अब तीन चार पानी से धो लेना है। तो अब आगे का तैयारी मसाला की। तो यहाँ मैंने लिया है टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्ची और गरम मसाला। तो मिक्सी में मुझे इसे एक एक करके सारा डाल देना है। तो मैं गरम मसाला डाल दी। अब मिर्ची डाल दूँगी, अदरक, लहसुन, टमाटर और प्याज। और अब इसमें कुछ मसाला ऐड करना है। तो इसके लिए मैं जो है सबसे पहले काली मिर्च डाल रही हूँ। आप पाउडर भी डाल सकते हैं काली मिर्च का। अब डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च।
अब डालना है हल्दी,
ग्रैनी आप जाने की कोशिश करो। ओ ग्रैनी ग्रैनी आप तो एकदम ब्रूसली बन गई।
हल्दी
प्ले सीरीज तो आज से हम लोग खेलने जा रहे
और
सब्जी मसाला।
हैं।
ये है सब्जी मसाला
हेलो नेबर।
और नमक। अब इसमें पानी डालना है, जितना मसाला मतलब पीस जाए उतना ही। तो अब इसे पीस लेना है। तो ये देखिए मैंने पीस लिया है मसाला को। तो मसाला हमारे तैयार है। तो अब हम चढ़ाएंगे कुकर। कुकर में मैं तेल डालूँगी और चने को मैंने धो लिया है तीन चार पानी से। अब डालूँगी, तेल गर्म हो चुकी है, अब डालूँगी जीरा और तेज़पत्ता, तीन चार तेज़पत्ता डाल दें इसमें। और अब पिसा हुआ मसाला और अब इसमें डालना है चना। तो ये देखिए चना मैंने डाल दिया इसमें। और अभी ठंड का मौसम है तो मैं इसमें आठ से दस लहसुन डाल दिया, जो ठंड के मौसम में खाना चाहिए, शरीर में गर्मी बनी रहती है। तो आप भी घुगनी में लहसुन ज़रूर डालें ठंड के मौसम में, बहुत ही अच्छी रहेगी। और इसे जो है अब दस मिनट के लिए भुनने रख देना है। तो मैं ये ढक रही हूँ, दस मिनट भुनने देंगे। तो अब हमारी देखिए चना जो है भुन चुकी है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे।
और अब जो है, हम कुकर के ढक्कन को लगा देंगे और तीन से चार सीटी में बंद कर देना है। तो ये देखिए, मैंने चढ़ा दिया। अब हमारी तीन से तीन से चार सीटी लग चुकी है और हमारी घुगनी जो है तैयार हो चुकी है। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है फ्रेंड्स। तो आप भी इसे ज़रूर बनाना, ट्राई करना, बिहार का फेमस घुगनी। आप इसे मूढ़ी, मुड़मुड़ा, चूड़ा सब में खा सकते हैं। तो राधे राधे फ्रेंड्स, अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करना। Bye bye friends. आप इसे पिकनिक में भी बना सकते हैं।